हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल study platform पे। आज के इस वीडियो में बात करेंगे defence एंड strategic studies, जिसे आप मिलिट्री साइंस कहते हैं, जिसे आप सैन्य विज्ञान कहते हैं। बीए फ़िफ्थ सेमेस्टर में सेकंड पेपर का ये क्वेश्चन पेपर रहेगा आपका। क्वेश्चन पेपर का नाम हो जाएगा national security of India R M P S U university का ये क्वेश्चन पेपर रहेगा। अभी दो से तीन चार दिन पहले आपका ये क्वेश्चन पेपर हुआ है, ठीक है। तो सभी लोग अपने आंसर मिलाते चलेंगे, ठीक है। देखो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात और जान लीजिए, आपके ना 75 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, जिसमें से आपको 65 क्वेश्चंस करने रहते हैं। 33% पे आप पास हो जाते हैं, जिसमें से आपको 65 में से 22 क्वेश्चंस सही अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो आप अपने आंसर चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में किस बड़े आतंक आतंकवादी हमले के जवाब में राष्ट्रीय जांच एजेंसी की स्थापना की थी? भारत में किस बड़े आतंकवादी हमले के जवाब में राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए की स्थापना की गई थी? आंसर कर देंगे मुंबई आतंकवादी हमला 2008 के 2008 के जवाब में जो है राष्ट्रीय जांच एजेंसी की स्थापना की गई थी। B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, गलवान घाटी स्थित है, तो गलवान घाटी जो है लद्दाख में स्थित है, याद रखिएगा। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समुद्री सीमा नहीं है? तो भारतीय राज्य की समुद्री सीमा नहीं है, राजस्थान को हो जाएगा, ठीक है। गुजरात की भी है, गोवा की भी है, महाराष्ट्र की भी है। आपको साइड में ना मैं मैप भी देता चलूँगा साथ ही साथ, जो जो मुझे ज़रूरत लगेगा तो आप उसको देखते चलिएगा कि कौन सा आंसर सही मैच कर रहा है, ठीक है। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमा बांग्लादेश के साथ नहीं मिलती? आंसर कर देंगे मणिपुर की जो है सीमा जो है बांग्लादेश के साथ नहीं मिलती है। D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, पंचशील समझौता कब हस्ताक्षरित किया गया था? उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। किसके साथ? चाइना और भारत के बीच में। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, जिसमें एक जो हो जाएगा आपका अभिकथन हो जाएगा और दूसरा आपका कारण हो जाएगा, ठीक है। तो अभिकथन आपको हो जाएगा शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, सही बात है। कारण आपका दिया है, इसमें विवाद का निपटारा मध्यस्थता के माध्यम से होगा, गलत हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? मध्यस्थता का मतलब होता है किसी भी ए और बी देश या फिर व्यक्ति के बीच में कोई भी लड़ाई होती है तो उसका निपटारा कोई दूसरा या फिर तीसरा बंदा आके करता है, उसको बोलते हैं मध्यस्थता। लेकिन जो आपका शिमला समझौता हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में, उसी बात तय गई, की गई थी कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई भी विवाद उत्पन्न होता है भविष्य में तो उसका निपटारा जो है वो आपस में ही सॉल्व कर लेगा। तो इसमें जो आपका सही हो जाएगा सी सही हो जाएगा, यहाँ पे ये अभिकरण कथन जो है आपका सही हो जाएगा और कारण आपका गलत हो जाएगा, तो C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारतीय सेना भारतीय सेना के औपचारिक कमांडर इन चीफ कौन है? तो भारतीय सेना के औपचारिक कमांडर इन चीफ भारत के राष्ट्रपति हो जाएँगे। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, जिहाद किस प्रकार के आतंकवाद का उदाहरण? आंसर कर देंगे, जिहाद जो है धार्मिक, एक धार्मिक आतंकवाद का उदाहरण हो जाएगा। C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, जोजिला दर्रा जोड़ता है, तो जोजिला दर्रा आपका लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, सिलीगुड़ी कॉरिडोर जाना जाता है, तो सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है चिकन नेक के नाम से जाना जाता है। A is the right answer. अब ये जान लीजिए सिलीगुड़ी कॉरिडोर है क्या। देखो, भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित लगभग 28 किलोमीटर की एक भूमि का संकीर्ण खिंचाव है, जो भारत के पूर्वोत्तर राज्यों को, जो भारत के पूर्वोत्तर राज्यों को शीर्ष भारत से जोड़ता है। ठीक है, भारत के जो पूर्वोत्तर राज्य हैं उनको शेष भारत से जोड़ता है, उसी को आपका चिकन नेक के नाम से जाना जाता है, उसी को सिलीगुड़ी कॉरिडोर कहते हैं। ठीक है, आपको स्क्रीन पे इमेज नज़र आ जाएगा, समझ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा का प्राथमिक उद्देश्य होता है देश की संप्रभुता और नागरिकों की सुरक्षा। D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, किस राष्ट्र के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा लगती है? आंसर कर देंगे बांग्लादेश के साथ लगती है। C is the right answer. ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने हिंद महासागर को शांति का क्षेत्र घोषित करने का प्रस्ताव किस वर्ष स्वीकृत किया था? आंसर कर देंगे उन्नीस सौ बहत्तर में स्वीकृत किया था। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारतीय वायुसेना द्वारा किया गया कारगिल युद्ध में ऑपरेशन का क्या नाम था? आंसर कर देंगे ऑपरेशन सफ़ेद सागर। B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, ग्रे हाउंड्स एक विशेष नक्सल विरोधी बल है जो काम करता है कहाँ? आंध्र प्रदेश और Telangana. A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, ऑपरेशन राइनो किस राज्य की विप्लव से संबंधित है? ऑपरेशन राइनो किस राज्य की विप्लव से संबंधित है? आंसर कर देंगे असम राज्य की विप्लव से संबंधित हो जाएगा। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, बांग्लादेश की आज़ादी से संबंधित है, तो बांग्लादेश की आज़ादी से संबंधित हो जाएगा मुक्ति वाहिनी। मुक्ति वाहिनी क्या है? बांग्लादेश की आज़ादी की लड़ाई के दौरान मुक्ति वाहिनी का गठन किया गया था, कह सकते हैं बांग्लादेश की एक सेना थी। B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस से संबंधित है? आंसर कर देंगे इसका भारत का विभाजन। ठीक है, देखो इसको समझ लो, जो आपका भारत एक गणतंत्र के रूप में घोषित हुआ था अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत ही होता हुआ था। रियासतों का भारतीय संघ में विलय अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत ही हुआ था। भारत का विभाजन भी अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत ही हुआ था। अब ये समझो, अधिनियम 1947 के तहत सबसे पहले भारत का विभाजन होता है। भारत जो है, भारत और पाकिस्तान के बीच में जो है डिवाइड हो जाता है, दो देश बन जाते हैं। उसके बाद रियासतों का भारतीय संघ में विलय होता है। उसके बाद भारत एक गणतंत्र के रूप में घोषित होता है। तो आपका जो सबसे पहले क्या हुआ, भारत का विभाजन, तो D is the right answer हो जाएगा, ठीक है। अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस से संबंधित हो जाएगा भारत का विभाजन, इस ऑप्शन में D is the right answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, सितंबर 1948 में निजाम के शासन से हैदराबाद को मुक्त कराने के लिए स्वतंत्र भारत के द्वारा किए गए सैन्य संक्रियात्मक अभियान को जो नाम दिया गया था वो था operation Polo. A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, विजय दिवस कब मनाते हैं? तो विजय दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है। जब कारगिल युद्ध समाप्त हुआ था तो कब समाप्त हुआ था? 26 जुलाई को हुआ था। तो जो सैनिक शहीद हुए थे उनके सम्मान में ये दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत और चीन के मध्य कौन सी रेखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? आंसर कर देंगे मैकमोहन रेखा भारत और चीन के मध्य जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। C is the right answer. Next question आपसे कह रहा है,
नियंत्रण रेखा भारत को किस पड़ोसी देश से अलग करती है? आंसर कर देंगे पाकिस्तान से अलग करती है, जिसको एलओसी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, सर क्रीक एक विवादित क्षेत्र किसके मध्य, भारत और पाकिस्तान के मध्य? क्वेश्चन मैंने आपको कराया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत की पूर्व की ओर देखो नीति, जो भारत की नीति है पूर्व की ओर देखो, मुख्य रूप से राष्ट्रीय सुरक्षा के किस पहलू को बढ़ाने पर केंद्रित है? आंसर कर देंगे दक्षिण पूर्वी एशिया के साथ आर्थिक और रणनीतिक संबंध बढ़ाने पर केंद्रित हो जाती है। A B is the right answer, ठीक है, इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत की पहले उपयोग ना करने की नीति मुख्य रूप से राष्ट्रीय सुरक्षा के किस पहलू से संबंधित है? आंसर कर देंगे नाभिकीय। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के बारे में भारत की चिंताएँ निम्नलिखित में से संबंधित है, किससे संबंधित है? हिंद महासागर के बंदरगाहों में चीनी सैन्य उपस्थिति। B is the right answer. ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था कि जो चीन है हिंद महासागर में अपने सैन्य अड्डे जो है स्थापित कर रहा है, जिसको स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा भारत द्वारा माना जाने वाला पारंपरिक सुरक्षा खतरा नहीं है? आंसर कर देंगे परमाणु प्रसार। D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी आंशिक रूप से संभावित क्षेत्रीय खतरे के रूप में किस उभरती शक्ति, किस उभरती शक्ति की धारणा से प्रेरित है? आंसर कर देंगे रूस, ठीक है। इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है बट मेरा हंड्रेड परसेंट जो श्योर है वो रूस को जाता है, ठीक है। तो A is the right answer. बाकी आप इसका आंसर एक बार कमेंट में बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत का कोल्ड स्टार सिद्धांत किस प्रकार के सुरक्षा खतरे से संबंधित है? आंसर कर देंगे सीमा विवाद, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था नक्सलवाद शब्द का तात्पर्य है, तो नक्सलवाद शब्द का तात्पर्य होता है वामपंथी विद्रोह, C is the right answer. ये क्वेश्चन आपका थर्ड सेमेस्टर वाले पेपर में पूछा गया था, जो मैंने आपको सॉल्व भी कराया था, आपसे कहा था इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन मैंने आपको थर्ड सेमेस्टर का वीडियो बनाया था ना, उसमें भी मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था तीस बीघा गलियारा निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच स्थित है? आंसर कर देंगे भारत और बांग्लादेश के बीच जो है तीस बीघा गलियारा स्थित हो जाएगा। A is the right answer, ठीक है। अच्छा, एक बात कहना चाहूँगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। और आपसे मेरी बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, इस वीडियो पे ना वन के व्यूज़ आप मुझे करा सकते हैं तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। एक हज़ार व्यू बस मुझे इस वीडियो पे चाहिए, ज़्यादा नहीं, बस एक हज़ार व्यू इस वीडियो पे मुझे चाहिए बस आपसे, और कुछ नहीं। बस आपको क्या करना है, बस वीडियो को शेयर करना है और कुछ नहीं करना है। लाइक करें नहीं करें, बस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, ठीक है। भारत ने किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? आंसर कर देंगे राष्ट्रीय संघ, A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पाकिस्तान का परमाणु स्थल स्थित है, आंसर कर देंगे चगाई पहाड़ियों में, B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में प्रारंभिक वर्षों के दौरान भारत की विदेश नीति को आकार देने वाले किस भारतीय राजनयिक और राजनेता ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? आंसर कर देंगे Jawaharlal Nehru, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था कारगिल युद्ध 1999 में भारत और किस पड़ोसी देश के बीच लड़ा गया था? आंसर कर देंगे पाकिस्तान के साथ लड़ा गया था, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था पहली बार परमाणु बम का प्रयोग कब किया गया था? आंसर कर देंगे 6 अगस्त 1945 को अमेरिका के द्वारा जापान पे किया गया था, दुनिया में पहली बार, B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था राफेल लड़ाकू विमान का संबंध किस देश से है? आंसर कर देंगे फ्रांस से हो जाएगा, C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2008 में किस घटना का भारत की सुरक्षा चिंताओं और आतंकवाद विरोधी प्रयासों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा था? आंसर कर देंगे मुंबई हमला 2008 में, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन का आंसर लगाने का एक सिंपल ट्रिक ये भी है कि 2008 की पूछा है तो मुंबई हमला कब हुआ था? 2008 में हुआ था। तो 2008 में जो मुंबई हमला हुआ था उस घटना से भारत की सुरक्षा चिंताओं और आतंकवाद विरोधी प्रयासों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा था। A is the right answer. Next question आपसे पूछ रहा है 2001 में भारतीय संसद पर हमला किस संगठन द्वारा किया गया था? आंसर कर देंगे Jaish e Mohammed, B is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत सरकार ने किस वर्ष पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था? आंसर कर देंगे 1974, ठीक है। 1988 में भी किया था, लेकिन सबसे पहले जो है 18 मई 1974 को किया था, तो आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2019 में पुलवामा हमले में जम्मू कश्मीर में किस सुरक्षा बल के काफिले को निशाना बनाया गया था? आंसर कर देंगे केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, ठीक है, सीआरपीएफ के काफिले को निशाना बनाया गया था, B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, पुलवामा हमले के जवाब में 2019 में भारत द्वारा किए गए सैन्य अभियान का क्या नाम था? आंसर कर देंगे Balakot air strike, D is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत के वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? आंसर कर देंगे Rajnath Singh, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? आंसर कर देंगे Ajit Doval, D is the right answer. Question आपको मैंने कराया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, आंतरिक सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया था? तो आंतरिक सुरक्षा अधिनियम जो है 1971 में पारित किया गया था, 2 जुलाई 1971 को पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत की सीमा पाकिस्तान के साथ कितने किलोमीटर की लगती है? आंसर कर देंगे 3323 किलोमीटर की लगती है, A is the right answer. Question आपको मैंने कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत में परमाणु कार्यक्रम के जनक कौन थे? तो आंसर कर देंगे Homi Jehangir Bhabha, D is the right answer. ये क्वेश्चन मैंने आपको आ, फ़िफ्थ सेमेस्टर में भी कराया, थर्ड सेमेस्टर वाले क्वेश्चन पेपर में भी ये क्वेश्चन आया था, तो वहाँ भी मैंने आपको सॉल्व कराया था। और जो स्टूडेंट्स इस वीडियो को अलग यूनिवर्सिटी से देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ना थर्ड सेमेस्टर वाला वीडियो ज़रूर देख लेना। जो थर्ड सेमेस्टर का मैंने क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराया ना, मैं उस वीडियो की बात कर रहा हूँ, जो क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व कराया उस वीडियो को ज़रूर देख लेना। लिंक ऊपर मैं आई बटन में आपको दे दूँगा, तो आप वहाँ से ले सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप वीडियो को जा सकते हैं। ठीक है, और इस क्वेश्चन पेपर के लिए जो मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ फिफ्थ सेमेस्टर का, इस क्वेश्चन पेपर के लिए मैंने दो वीडियो बनाए थे आपके लिए, तीस तीस, जिसमें थर्टी थर्टी क्वेश्चंस मैंने आपको कराए थे। टोटल आपके साठ क्वेश्चंस मैंने इंपॉर्टेंट कराए थे। उन दोनों वीडियो को आप ज़रूर देख लेना और थर्ड सेमेस्टर का वीडियो देख लेना जो मैंने आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराया है। आपका मान लो पूरी तैयारी बस इन्हीं से हो जाएगी, आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, बस इतना आप समझ लीजिए। ठीक है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, कौन सी नदी पश्चिमी क्षेत्र में भारत और पाकिस्तान के बीच प्राकृतिक सीमा बनाती है? आंसर कर देंगे सिंधु नदी, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, रोहिंग्या मुसलमान मूलतः कहाँ से है? आंसर कर देंगे Myanmar, B is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? आंसर कर देंगे गृह युद्ध, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, यदि तुम शांति चाहते हो तो युद्ध को समझो, ये किसने कहा था? आंसर कर देंगे लिटिल हार्ट ने कहा था। ये क्वेश्चन आपको जो है लास्ट ईयर पूछा गया था थर्ड सेमेस्टर में, लास्ट ईयर थर्ड सेमेस्टर में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। मतलब कि थर्ड सेमेस्टर का जो सिलेबस है ना आपके फिफ्थ सेमेस्टर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको पूरा सिलेबस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस इंपॉर्टेंट वीडियोस आप देख के ज़रूर जाना एग्जाम देने से पहले। मैं आपसे इतना कहना चाहूँगा। अक्साई चीन किसके साथ सीमा साझा करता है? तो अक्साई चीन भारत और चीन से सीमा साझा करता है, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, डियागो गार्सिया कहाँ स्थित है? तो डियागो गार्सिया आपका हिंद महासागर में स्थित है, D is the right answer. ये क्वेश्चन मैंने आपको अपनी वीडियो में कराया था, जो मैंने थर्टी प्लस थर्टी क्वेश्चंस का जो वीडियो कराया था ना, उसमें ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था। और इम्पोर्टेंट जो आपके हिंद महासागर में जो इम्पोर्टेंट द्वीप हो जाते हैं ना, वो भी मैंने आपको कराए थे, जिसमें से एक मैंने आपको डिएगो गार्सिया भी बताया था कि हिंद महासागर में स्थित है, तो उसका आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत में नाभिकीय कमांडर प्राधिकार का अध्यक्ष कौन है? आंसर कर देंगे भारत के प्रधानमंत्री, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, राष्ट्रीय सुरक्षा सुनिश्चित की जाती है, तो राष्ट्रीय सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जाती है? आंसर कर देंगे मार्मिक मूल्यों एवं राष्ट्रीय हितों की रक्षा एवं उन्नयन से जो है आपकी राष्ट्रीय सुरक्षा जो है सुनिश्चित की जाती है। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, 1971 में भारत की ओर से किस जनरल ने बांग्लादेश में युद्ध जीता था? आंसर कर देंगे general Jagjit Singh, C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, किस राज्य को नेफा के नाम से पुकारा जाता है? आंसर कर देंगे अरुणाचल प्रदेश को नेफा के नाम से पुकारा जाता है, C is the right answer. अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और टारगेट मात्र मैंने आपको 1000 व्यू का दिया है, जो आप मेहनत देख के, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, बस आपको शेयर करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 1945 में हुई थी, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, ऑपरेशन विजय संबंधित, तो ऑपरेशन विजय आपका कारगिल युद्ध 1999 से संबंधित है, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारत चीन युद्ध के समय चीन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत और चीन के युद्ध के समय चीन के प्रधानमंत्री हो जाएंगे Chou En Lai, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन गुटनिरपेक्ष आंदोलन का संस्थापक नेता नहीं? आंसर कर देंगे महात्मा गांधी। ये क्वेश्चन आपको थर्ड सेमेस्टर में लिया गया है, अभी आप ही की यूनिवर्सिटी में थर्ड सेमेस्टर में ये क्वेश्चन सेम टू सेम यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था और सेम टू सेम आपसे फिफ्थ सेमेस्टर में भी पूछा गया है। तो महात्मा गांधी यानी कि A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, बुद्धा मुस्कुराए किसका कूट नाम था? तो बुद्धा मुस्कुराए भारत का प्रथम परमाणु परीक्षण का नाम था, ठीक है। भारत का प्रथम परमाणु परीक्षण का नाम था smiling Buddha, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, नक्सलवा गांव स्थित है, तो नक्सलवा गांव पश्चिम बंगाल में स्थित है, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, डोकलाम विवाद किससे संबंधित है? डोकलाम विवाद आपका भारत और चीन से संबंधित हो जाएगा, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन एक भारत में अर्धसैनिक बल है? आंसर कर देंगे N S G, B S F, C R P F, उपरोक्त सभी, D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा पंचशील का सिद्धांत नहीं है? आंसर कर देंगे नाभिकीय हथियारों का प्रथम प्रयोग नहीं करना, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की स्थापना की गई थी, तो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की स्थापना में की गई थी। C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, हथेली एवं पांच उंगलियों का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो हथेली एवं पांच उंगलियों का सिद्धांत आपका चीन से संबंधित है। A is the right answer. ठीक है, चीन कहता है जो आपका लद्दाख है, है ना, जो आपका लद्दाख है, जो नेपाल है, जो भूटान है, जो अरुणाचल प्रदेश और जो सिक्किम है, ये पांच उंगलियां हैं किसकी? चीन की। और जो चीन हो जाएगा हथेली हो जाएगा, तो चीन से संबंधित हो जाएगा। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन एक महत्वपूर्ण खुफिया एजेंसी है जो भारत से संबंधित बाह्य खुफिया जानकारी इकट्ठा करने के लिए जिम्मेदार है? आंसर कर देंगे raw, B is the right answer. ठीक है, R A W raw. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा निर्जातीय समूह मणिपुर से संबंधित नहीं है? आंसर कर देंगे रोहिंग्या। ठीक है, रोहिंग्या जो आपका समूह हो जाता है ये आपका म्यांमार का एक निर्जातीय समूह हो जाएगा। D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस 21 मई को मनाया जाता है। A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, कौन सा देश सार्क का हिस्सा नहीं है? कौन सा देश सार्क का हिस्सा नहीं? तो भारत और पाकिस्तान तो सार्क का हिस्सा थे ही, और लास्ट में अफगानिस्तान भी ऐड हो चुका था। तो चाइना इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि चाइना जो है सार्क का हिस्सा नहीं है। C is, D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन जम्मू कश्मीर में सक्रिय आतंकवादी समूह है? आंसर कर देंगे लश्कर ए उमर और तहरीक उल मुजाहिदीन, ये दोनों जो आतंकवादी समूह आपके जम्मू कश्मीर में सक्रिय हैं, तो C is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, सीपीईसी किन देशों के मध्य से गुजरता है? आंसर कर देंगे चीन और पाकिस्तान के मध्य से गुजरता है। B is the right answer. यहाँ पे आपके 75 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और एक छोटा सा टारगेट आपको दिया है 1000 व्यू का, उसको कंप्लीट करा देना बस। तो मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफिज़।